फिलम की शुरवात में जॉसफिन नाम की एक लड़की ड्रेंग करते हुए अपनी स्टोरी बता रही होती है कि आज वो जिस पुजीशन पे है उसे यहां तक पहुंचने के लिए बहुत कुछे जेलना पड़ा इसके बाद हमें बता चलता है कि वो एक अंजान आदमी के साथ इंटिमेट हो रही है जॉसेफिन का काम और फेवर पास्ट टाइम इंटिमेट होना ही है कुछ देर बाद उस अंजान आदमी का काम हो जाता है और वो खुद को साफ करने के लिए वाश्रूम जाता है इसके बाद जॉसेफिन अपनी कहानी आगे बढ़ाती है वो बताती है कि उसने आज तक कि किसी भी मर्द को ये ऐसास नहीं होने दिया कि वो जॉसेफिन को सैटिस्वाइ कर सकते हैं इसी तरह से उसने प्रोस्टिशन के धंदे में अपनी इज़त बनाई है इसके बाद पढ़ रही होती है और उसे बाहर से कुछ अजीब सी आवाजे सुनाई देती है वो अपने कमरे से बाहर जाती है और देखती है कि उसका स्टेप ब्रदर रिचर्ड अपने पेरंट्स के कमरे में जाकर अपने हात्यार को सहला रहा है वो उसके पास जाती है और उससे सवाल करती है कि वो ये क्या कर रहा है तब रिचर्ड सहम जाता है और अपने पेरंट्स की और इशारा कर देता है जॉसिफिन देखती है कि उसके पेरंट्स intimate हो रहे होते हैं अब ये दोनों अपने parents को देखने लगते हैं साथी में Josephine अपने step brother Richard के private part को touch करने लगती है Richard को भी अच्छा लगने लगता इसलिए वो उससे नहीं रोकता इस तरह से कमरे के अंदर उनके mom dad और बाहर वो दोनों बाई बहन हदे पार कर रहे थे थोड़ी देर में Josephine के dad का का काम ख़तम हो जाता है और वो ठक जाते हैं नगर इसकी mom सैडिस्वाइड नहीं होती है इसके बाद Richard जॉसिफिन को कमरे में ले जाता है और वो उसके साथ intimate होना चाता है लेकिन Josephine ने ये पहले कभी नहीं किया था इसलिए उसे पेन होने लगता है और वो Richard को रोक दीती है इसके बाद दोनों सिरफ एक दूसरे को pleasure देती है उसी राद से Josephine के मन में sexual desire बढ़ने लगती है और वो हर वक्त इस बारे में ही सोचने लगती है तब Josephine अपने आसपास के बड़े लोगों से ये सारी चीज़े सीखना चाती थी और एक दिन उसके स्टेफ फादर के दोस्त जिनका नाम मिस्टर बेकर होता है वो कुछ दिनों के लिए Josephine के घर में रेंट पे रहने के लिए आये हुए थी Josephine के डैड काम पे चले जाती थी और Josephine भी अपनी माम से कहती है कि उसे वौक के लिए बाहर जाना है मगर जैसे ही Josephine अपने घर से बाहर निकलती है तो वो अपने डैड की आवाज सुनती है जो कि मिस्स पी बोड़ी से बात करते हुए आ रहे थे दरसल मिस्स पी बोड़ी एक विद्बा ओरत है जो की अकेले रहती है और वो बजार से कुछ समान लेकर आ रही होती है मगर Josephine के डैड से मिस्स पी बोड़ी की तकलीफ देखी नहीं चाती और वो उसकी मदद करने लगती है ये देखकर Josephine तुरंट अपने घर के दरवाजे के पीछे चुप जाती है और अपने डैड को उस औरत के साथ उनके घर में जाते हुए देखती है इसके बाद Josephine उनके पीछे पीछे मिस्स पी बोड़ी के घर के बाहर तक चली जाती है जहां वो देखती है कि उसके डैड उस औरत को इस मौके का फाइदा उठाने के लिए बॉल रहे है अलाकि मिस्स पी बोड़ी को डर लग रहा होता है कि कहीं कोई उन्हें ऐसा करते हुए देखना ले लेकिन मिस्टर ग्रे उन्हें भरोसा दिलाता है कि ऐसा कुछ नहीं होगा और वो दोनों इंटिमेट होने के चक्कर में गेट भी बंद करना भूल जाते हैं जिसके करण अंदर का सारा नजारा जासेफिन देख रही थी ये सब देखर जासेफिन से रहा नहीं जाता और वो प्लेज़ा लेने लगती है वगर तब ही उसके स्टेफ फादर मिस्टर ग्रे आकर दर्वाजा बंद कर देती है जिसे जासेफिन को कुछ दिखाई नहीं दिता इसलिए वो अपने घर वापिस आ जाती है या वो और भी जादा हिरान हो जाती है क्योंकि जासेफिन की मौम अपने किराईदार के साथ इंटिमिट हो रही थी और उससे थोड़ा जल्दी करने को कह रही थी क्योंकि उन्हें डर था कि कहीं जासेफिन वो करके वापिस घर ना जाए लेकिन जासेफिन ये नोटिस करती है कि उसकी मौम को अपने हस्बेंट से जादा मिस्टर बेकर के साथ मजा रहा था ये सब देखकर जासेफिन फिर से अपना प्राइवेट पार्ट को सहलाने लगती है और जब उसकी मौम का काम ख़तम हो जाता है तो वो दर्वाजे के पास जाकर आवास करती है तांकि उसकी माम को लगे कि जॉसिफिन अभी घर आई है वो उन दोनों के साथ इंडारेक्टली मजा करती है कि उसने सब कुछ देख लिया मगर जॉसिफिन की माम उसे अपने कमरे में जाने के लिए कहती है और ये सब देखकर जॉसिफिन और भी जादा एकसाइटेड हो जाती है और अपने लिए सही मौके का इंतजार करने लगती है कुछ दिनों के बाद मिस्टर हचिसन उनके बेसमेंट को रेंट पे लेती है इसे दुरान उनकी दोस्ती मिस्स पी बॉड़ी से हो जाती है जिससे जॉसिफिन जेलस फील करती है और कुछ देर बाद जॉसिफिन देखती है कि वो दोनों गडाऑन में जाकर इंटिमेट हो रहे हैं इस बार जॉसेफिन चुपकर नहीं बलकि उनके सामने जाकर खड़ी हो जाती है वहीं जब दोनों की नजर जॉसेफिन पर पड़ती है तो वो डर जाते हैं मिस्टर हचिसन जॉसेफिन को कुछ पैसे देकर उसे अपना मूँ बंद रखने की रिक्वेस्ट करते हैं लेकिन जॉसेफिन पैसे लेने से मना कर देती है वो कहती है कि मिस्टर हचिसन जॉसे प्लैजर देने लगती है तो वो खुश हो जाती है तब भी मिस्टर हचिसन की बारे में पता चलेगा तो सही नहीं होगा तब जॉसिफिन मिस्स पी बोडी को बता देती है कि उसने उसे और उसके डैड को इंटिमेट होते होए देखा है अगर वो मिस्टर हजिसन की बात उसके डैड को बताएगी तो वो भी उनके बारे में सब को बता देगी ये सुनकर मिस्स पी बोडी शान्थ हो जाती है लेकिन वो नहीं चाहती थी कि जॉसिफिन मिस्टर हजिसन के साथ मज़े करे लेकिन मिस्टर हजिसन उसे ये कहकर वहां भेज देता है कि उन्हें तो ये सब मजबूरी में करना पड़ा इसलिए मिस्टर पीबोडी वहां से चली जाती है और जॉसिफिन मिस्टर हचिसन के साथ मज़े करने लगती है यहां वो अपनी वरजनिटी भी लूज करती है इसके बाद सही जॉसिफिन रात में बिना कपड़ों के सूने लगती है एक दिन जॉसिफिन की मॉम को नीमोनिया हो जाता है और उन्हें होस्पिटलाइज किया जाता है तब जॉसिफिन को ही घर का सारा काम संभालना पढ़ रहा था मिस्टर ग्रे काम पर चले जाती है और जॉसिफिन मिस्टर बेकर के पास ब्रेकफस्ट लेकर जौती है मिस्टर बेकर नींद में होते हैं जिसे उन्हें लगता है कि जॉसिफिन की मौम है इसलिए वो जॉसिफिन के हाथ में अपना प्राइवेट पार्ट पकड़ा देती है और जॉसेफन भी उसे प्लैजर देने लगती है लेकिन जब मिस्टर बेकर चाकते हैं तो वो जॉसेफन को देखकर हैरान हो जाती है नगर जब उन्हें पता चलता है कि जॉसेफन अपनी माम की जगा लेना जाती है तो वो तुरंद राजी हो जाती है और फिर वो दोनों इंटिमेट होने लगते है मिस्टर बेकर पुरी तरह से ठक जाते हैं पर जॉसिफन का मन ही नहीं बर रहा होता है वो जॉसिफन से कुछ खाने के लिए मांगती है और तब ही वहाँ पर जॉसिफन के स्टेफ फादर आकर बताती है कि उसकी माम की मौत हो चुकी है इसी बीच उनकी नजर जॉसेफन और मिस्टर बेकर पर पड़ती है जो की बिना कपड़ों के थे वो बिलकुल हैरान हो जाती है और बेकर को अपने घर से निकाल देते हैं और जॉसेफन को कुछ भी नहीं कहते वो उसे बात ही करना छोड़ देती है इस तरह से जॉसेफन की इंटिमेसी की यादे बहुती धरतनाक लमहों में बदल जाती है जॉसेफन को लगता है कि जिस वक्त उसकी मौम को उसकी सबसे ज़ादा जरूरत थी तब वो मिस्टर बेकर के साथ अपनी ख्वाइशे पूरी करने में लगी हुई थी इस तरह जॉसेफन दोबारा किसी मत के साथ सबंद नहीं बनाती लेकिन वो रजाना सोने से पहले पलैज़ा लिया करती है एक दन उसकी स्टेफ वादर उसे ये करता हुआ देख लेते हैं और वो भी अपने कमरी में जाकर खुद को पलैज़ा देने लगती है और ये जॉसेफन भी चुप कर देख लेती है अगले दिन उसके स्टेफ फादर जॉसेफन को अपने गुनाओं को खतम करने के लिए उसे चर्च में भीजते हैं वही चर्च में जॉसेफन फादर को जाकर बताती है कि उसे अपने गलत कामों को कनफेस करना है दा फादर जॉसेफन से पूछते हैं कि उसने कौन से पाप की है जॉसेफन बता देती है कि उसने कई मर्दों के साथ शारीरिक सबंद बनाई है यह जाने के बाद फादर भी जॉसेफन का फाइदा उठाने के बारे में सोचते हैं और वो सारी चीज़े खुद के साथ करने के जिस पर जॉसिफन तयार हो जाती है और वो फादर के साथ intimate होती है दोनों intimate हो रहे थे तब एक और लेडी आती है जिसके साथ भी फादर यही सब करते थे उसे फादर यह कह देते हैं कि आज तो वो जॉसिफन को पापों से मुक्ती दिलाएंगे इसे लिए वो आज इसकी मद गोड़े घाड़ी में लिफ्ट देती है रस्ते में वो लोग अपनी सेक्शो लाइफ डिस्कस करती है तब जॉसिफन को पता चलता है कि वो लेड़ी अपने गोड़े घाड़ी के ड्राइवर के साथ भी फिसीकल होती है कुछ दिर बाद एक सुनसान जंगे पर वो लोग जो पहली मुलाकात में ही जॉसिफन के काफी करीब आने की कोशिश करता है नगर जॉसिफन उससे दूर भागती रहती है अब कोई भी रूम खाली ना होने की विडियो से जॉसिफन को अपने डैड के रूम में ही उनके ही बैट पर सोना पड़ता है और क्योंकि जॉसिफन को बिना कपड़ों के सोने की आदत हो गई थी इसलिए वो अपने डैड के साथ भी बिना कपड़ों के ही सोती है उसी रात उसके डैड उससे पूछते हैं कि क्या चर्च के फादर ने उसका फाइदा उठाया जॉसेफन इस बात पर हामी भर देती है तो वो भी पूछने लगते हैं कि उस फादर ने उसके साथ सारी चीज़े कैसे कैसे की और खुद भी वो जॉसेफन के बदन को चुने लगती है लेकिन फादर की हरकते सुनकर गुसे में जॉसेफन के डैड सो जाती है और तब ही जॉसेफन भी सो जाती है लेकिन जब वो आदी रात को जाकती है तो उसके स्टेफ फादर उसके साथ गलत हरकत कर रहे थे लेकिन जॉसिफन को इसमें मजा ने लगता है इसलिए वो सोई रहने का नाटक करती है अगली रात बिलकुल ऐसा ही होता है वो थोड़ी देर तक सोई रहने का नाटा करती है फिर वो जा कर अपने डैड से सवाल करती है कि वो उसके साथ क्या कर रहे हैं तब उसके डैड कह देती हैं कि इस बारे में किसी को पता नहीं चलेगा तब जॉसेफन भी मान जाती है और अब दोनों खुलकर फीजिकल होते हैं इस तरह से दो हफ़ते गुसर जाती है और उसाना जॉसेफन के डैड काम पे जाने में लेट हो जाती है एक दिन वो दोनों ब्रेकफस्ट के टाइम भी इंटिमेट हो रहे थे तब ही उनका किराइदार रिडॉल्फ ये सब देख लीता है तब जॉसेफन के डैड काम पे चली जाती है और अकेले में रिडॉल्फ जॉसेफन को धमकी देता है कि अगर वो उसके साथ भी इंटिमेट नहीं होई तो वो उसके डैड की कमप्लेन पुलिस में कर देंगे इस डर से जॉसेफिन रिडॉल्फ के साथ भी इंटिमिट हो जाती है उसी दिन जॉसेफिन के डैट को काम से निकाल दिये जाता है क्योंकि वो रोजाना लेट काम पर चा रहे थे ऐसे में वो रॉडॉल्फ को अपने घर से नहीं निकाल सकते थे क्योंकि घर में पैसे उसी के होने की वज़े से आ रहे थे इसी बात का फाइदा उठाकर रुडॉल्फ जैनी नाम के एक प्रास्टिट्यूट को भी घर ले आता है जिसके बाद ये चारों मिलकर फॉर सम करती है अगले ही दिन से जैनी अपने कस्टमर को लेकर जॉसेफन के घर आने लगती है और कुछ पैसे वो जॉसेफन के डैड को भी देती है फिर डॉल्फ जॉसेफन के डैड को कहता है कि उन्हें जॉसेफन को भी इस काम में लगा देना चाहिए जिससे उनकी पैसों की सारी दिक्कत खतम हो जाएगी इस पर जॉसिफन के डैड भी मान जाती है इस तरह जॉसिफन एक प्रॉस्टिडूट बन जाती है और इसके साथ ही ये फिलम यहीं पर खतम हो जाती है गाइस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए ऐसी ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सबसे पहले सबस्क्राइब कीजिए मिलते हैं कोरकमाल की वीडियो के साथ धन्यवाद